संसत के बजट सत्र का आज आखरे दिन रहा आज संसत में राम मंदर पर धन्यबाद प्रस्ताव पेश किया गया इस पर सभी संसतों की ओर से अपनी बाते रखे गई वहीं अपसे कुछी देर पहले प्रधान मंदरी नरेंद्र मोदी का संबोधन समाप्थ हुआ है और उनकी और से सगन के भीतर कहा गया कि देश में रिफॉर्म परफॉर्म और ट्रांसफॉर्म बहुत कम होता है लेकिन सत्रहमी लोकसभा ने इस काम को कर दिखाया है उन्होंने कहा कि हमने बहुत कम देखा है कि रिफॉर्म भी हो परफॉर्म भी हो और हम ट्रांसफॉर्म होते नेने बेंचमार्क स्थापित किये हैं हमारे सम्विधान लागो होने के 75 साल भी इसी कालखंड में पूरे हुए इस कारेकाल में बेहद जादा रफॉर्म हुए हैं गेम चेंजर 21 सदी की मजबूत नीव उन सारी बातों में नज़र आती है एक बड़े बदलाव की तरह तेज गती से देश आगे बढ़ा है इसका भी जिक्र करते हुए अपने बीदे 5 सालों के सरकार की उपलब्धिया भी उनकी ओर से गिनाए गई प्रधान मंत्री ने कहा कि देश में अब चुनाब अब जादा दूर नहीं बचा लेकिन कुछ लोगों को घबराहट हो रही है लेकिन उन्हें इससे परिशान होने के जरूरत नहीं है क्योंकि ये एक प्रक्रिया का हिस्सा है और क्या कुछ कहा गया है प्रधान मंद्री नरेंद्र मोदी के ओर से लोग सभा के भीतर सुनते है आज राम मंदीर को लेकर के कि सदन ने जो प्रस्ताव पारिक दिया है वे देश की भावी पीजी को इस देश की बुल्यों पर फर्वर्वर्वर्वर्दे की संवेधानिक शक्ति देगा यह सही है कि हर किसी में यह सामर्त नहीं होता है कैसी चुछम है तो कोई हिम्मत दिखाते हैं कुछ लोग मैदान छोड़के बाग जाते हैं लेकिन फिर भी भविष्य के रेकोर्ड को देखेगे तो आज जो व्याक्षां बहुए हैं जो बाते रखी गई हैं उसमें संवेधना भी है संकल्प भी है सहनुहूती भी है और सबका साथ सबका विकास के मंत्र को आगे बढ़ेना का उसमें तक पूर अधर नियत्यक जी है चुनाव बहुत दूर नहीं है कुछ लोगों को थोड़ी गवराड रहती होगी लेकिन ये लोग तंत्र का सहच आवश्यक पहलू है हम सब उसको गर्व से स्विकार करते हैं और मुझे विश्वास है कि हमारे चुनाव भी देश की शान बढ़ाने वाले लोग तंत्र की हमारी जो परमपरा है पूरे विश्व को अचम्बित करने वाले अवश्य रहेंगे ये मेरा पक्का विश्वार्ण ये पांच वर्ष देश में रिफॉर्म परफॉर्म एंड ट्रांस्फॉर्म ये बहुत रहर होता है एक नया विश्वास भरता है ये अपने आप में सत्रहवी लोकसभा से आज देश अनुभव कर रहा है वो समिधान में एक दरार दिखाई गेती थी एक खाई नजराती थी एक रुकावत चूपती थी तेगे इसी सदन भारा तीन सो शट आर्टिकल तीन सो शटा शटा शटार के समिधान के प्रून रूप को कई इसकी प्रुन प्रकास के साथ कि इसका प्रगटि करने ऊए जमु किशमीर के लोगों को सामाजी इगन्याए से बंचीत रखा गया था है आज हमें संतोश हैं कि सामाजी इगन्याय का जो हमारा कमिटमेंट है हमारे जेमी किशमीर जभाई पहूंचा कर के हम आज एक ट sf उसके अनुखूती कर रहे हैं। जब भी इस नए सदन की चर्चा होगी तो नारी शक्ति बंदन अजिरियम इसका जिक्र फूच करके जने एक और भले ही वो थोटा सत्र था लेकिन दुरगामी दिनर्ण करने वाला सत्र था इस नए सदन की पवित्रकता का एहसांस उसी पल श शक्ति देने वाला है और उसी का परणाम है कि आने वाले समय में जब बहुत बड़ी मात्रा में यहां हमारी मात्रा ये बहने बैठी होगी देश गवरों के अनुखूत। के सरका भाशन देकर दरसल आग्याने वाले वक्त की एक नीव रखी गई है प्रधानमंत्री दरेंद्र मोदी के ओर से लोगसभा के भीतर वहीं रज्जिस सभा में भी बीजेपी अध्यक जेपी नड़ा ने राममंदर प्रस्ताव पर अपनी बात रखी नड़ा ने इसे एतिहास एक शन करा दिया सांस्कृतिक चेतना का पुनर जागरन का दिन होता है ये भी हमको ध्यान दो और ये दिन कोई हजार साल नहीं कोई दस हजार साल नहीं सहस्तर सताब्लियों तक इस दिन को याद रखा जाएगा एतिहास एक दिन होगा ये भी हमको याद दो राम राजी का भी जिक्र करते वे जेपी नड़ाव राजी सभा की भीतर नजर आए वहीं यूपी वधान सभा में कुछ देर पहले मुख्यमंत्री योगी आदितिनात का संबोधन हुआ वधान सभा में भी सियम योगी ने शीराम और राम मंदर के बारे में विस्तार से अपनी बात कही और ये बोला कि अपकी बार का बजट राम लला को समर्पत है और ये हमारा सोभाग्य है कि जब आज हम लोग मेरी सरकार ने अपना आठवा बजट प्रस्तुत किया है तब अयोध्या में प्रभू राम लला का भव्य दिव्य और नव्य मंदर बन करके आज प्रांश प्रतिष्टा का कारिक्रम भी बड़ी धूंधाम के साथ संपन हो चुका है राम लला वहां बिराजवान हो चुके हैं और इसलिए बजट भी प्रभू राम के स्री चौनों में समर्पित है क्योंकि लोक मंगल का ये बजट है इसलिए प्रभू राम लोक मंगल के प्रतीक है ये बजट भी उनके स्री चौनों में समर्पित है ना पक्ष ना विपक्ष ना लेफ्ट ना राइट ना मिर्च ना मसाला खबरों का बोल बाला निडर निर्भीक सबसे सटी स्पेशल रपोर्ट सिर्फ आज टक पादे एर रेट की ये साइरन समय समय पर आपको सुनाई देते सवालों की जंता के लिए जंता के द्वारा जंता की दस तक श्वेता सिंखे साथ सिर्फ आज तक पर मुद्दो का मैदान तर्कों पर घमा साथ जिस से किसके ठनी इस ने दी इसे पर तक या सच है इसको छिपाने की उशिश्चा वों की दुनिया का सबसे बड़ा अखाडा दंदर देखे मेरे जानी चित्रा त्रपाथी के साथ रोजशाम पांच बजे तर्व आज तक पर ना पक्ष ना विपक्ष ना लेस्ट ना राइट ना मिच ना मसाला खबरों का बोल बाला निडर निर्भीक सबसे सटी स्पेशल रपोर्ट सिर्फ आज तक पर पर आपको सुनाई देते हैं शौर्य की भारत और चीन के पीज़े साहस की सभी पाढ़ ग्रस दिलाकों का हवाई सर्वेक्षन किया है सारोकार की राजिपूर में किसान से बाचीश करें संखर्ष की कश्मीर को आगे बढ़ना होगा संयम की भावनाए भड़की या दंगे भड़काए गए सवालों की जन्ता के लिए जन्ता के द्वारा जन्ता की दस तक श्वेदा सिंखे साथ सिर्फ आज तक पर